आप सभी का LearnIT में स्वागत है। आज हम जो चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं वो है sexual reproduction in flowering plants, जिसका Topic 1 हम आज लेंगे और ये आपके biology class 12th का chapter 2 कहलाता है। इस चैप्टर का जो इंट्रोडक्शन है उसके अंदर हमको ये सब पता पड़ता है कि रिप्रोडक्शन क्यों किया जाता है, क्योंकि एक स्पीशी, एक ऑर्गेनिज्म की कंटिन्यूटी, मतलब जितने भी उनके ओल्डर ऑर्गेनिज्म हैं जो बूढ़े हो चुके हैं वो अल्टीमेटली सेनेसेंस करेंगे और मर जाएंगे। उनकी कंटिन्यूटी को आगे बरकरार रखने के लिए रिप्रोडक्शन की प्रोसेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है इन प्लांट्स ऑल्सो और एनिमल्स की भी जहाँ तक बात करते हैं। सेकेंड पॉइंट ये कहता है कि FLOWERING PLANTS ही क्या करते हैं, SEXUAL MODE OF REPRODUCTION दिखाते हैं, क्योंकि फ्लावर्स के अंदर ही हमको दो यूनिट देखने को मिलती है। The first is male reproductive organ and the female reproductive organ, और इसके साथ में हमें बहुत सारे एसेसरी स्ट्रक्चर्स यानी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर जो हेल्प करते हैं रिप्रोडक्शन के अंदर, वो सारे देखने को मिलते हैं। लास्ट टॉपिक ये है कि फ्लावर के अंदर ही रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं और रिप्रोडक्टिव organs प्रेजेंट होते हैं जो अल्टीमेटली प्रोड्यूस करते हैं ओवा एक फीमेल के अंदर और पोलन्स एक मेल के अंदर। इस चैप्टर में आगे पढ़ने से पहले हम ये पढ़ लेते हैं कि कितने पार्ट्स होते हैं एक फ्लावर के अंदर। सभी ने चाइना रोज़ तो देखा ही होगा, उसके अंदर जितने पार्ट्स होते हैं वो एक कहलाता है एंजियोस्पर्मिक फ्लावर। अब एंजियोस्पर्मिक का मतलब होता है कि जो भी प्लांट्स जिसके अंदर फ्लावरिंग होती है उसको हम एंजियोस्पर्मिक कैटेगरी के अंदर लेते हैं। अब एक एंजियोस्पर्मिक फ्लावर्स के जब पार्ट्स को डिवाइड करते हैं तो वो पार्ट्स चार पोर्शन में डिवाइड होते हैं, which is known as the first calyx बोला जाता है। काइलेक्स को एक और नाम से आप जानते हैं sepals, corolla which is known as petals, third is androecium. Androecium को एक और नाम से जानते हैं जो कि है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, और इसको एक और नाम से जानते हैं stamens. The fourth is gynoecium. Gynoecium के अंदर आप तीन चीज़ को ले सकते हो, स्टाइल, स्टिग्मा एंड ओवरी। ये जब तीनों मिलती है तो क्या बनता है, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, और जब स्टेमन मिलता है तो उसको बोलते हैं male reproductive organ which is known as androecium. अब जब हम एक डायग्राम को देखते हैं तो इसके अंदर बिल्कुल आपको सारे डिटेल स्ट्रक्चर मिल जाता है। अब आगे बढ़ते हुए जब हम इसको डिवाइड करते हैं, एक SEXUAL REPRODUCTION को प्लांट्स के अंदर डिवाइड करते हैं, तो वो डिवाइडेशन थ्री स्टेप्स में होता है। पहली स्टेप होती है प्री फर्टिलाइजेशन, सेकंड होती है डबल फर्टिलाइजेशन और थर्ड होती है पोस्ट फर्टिलाइजेशन। तो हम जो स्टार्ट करने वाले हैं वो है पहला topic which is known as pre fertilization. आगे बढ़ने से पहले ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये जो टॉपिक है ये बहुत बड़े हैं और ये एक वीडियो के अंदर नहीं आ सकते या बहुत ही लेंथी हो जाएंगे, इसलिए मैंने इसको बहुत सारे पार्ट्स के अंदर डिवाइड करके रखा हुआ है। तो हम जो आज पढ़ने वाले हैं वो है pollen grains के बारे में, मतलब pollen grains कैसे बनते हैं, कैसे उनका डिवाइडेशन होता है, टेट्रेट्स क्या होता है, microsporangium क्या होते हैं और different types of pollen grains के बारे में ही आज हम बात करने वाले हैं। तो ये जो पोलन ग्रेन फॉर्मेशन है ये आपका पहला टॉपिक है किसका, प्री फर्टिलाइजेशन और इसके अंदर हम इसका स्ट्रक्चर भी पढ़ेंगे, इसके अंदर क्या इवेंट्स आते हैं, क्या चेंजेस आते हैं वो भी पढ़ेंगे। और नेक्स्ट आने वाले वीडियोस के अंदर हम एम्ब्रियोसेक का फॉर्मेशन, पॉलिनेशन और पोलन पिस्टल इंटरेक्शंस के नेक्स्ट वीडियोस बनाएंगे। तो इस चैप्टर का जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ से चालू होता है, जिसको बोलते हैं हम पोलन ग्रेन का फॉर्मेशन कैसे होता है। अब पोलन ग्रेन का जो फॉर्मेशन है वो कहाँ से स्टार्ट होता है, तो वो स्टार्ट होता है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से। और मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन एक प्लांट के अंदर कहलाता है स्टेमन। स्टेमन का जो डायग्राम है उसको हम देख के समझ सकते हैं कि स्टेमन दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। ऊपर वाले पार्ट को बोलते हैं anther और नीचे वाले पार्ट को बोलते हैं फिलामेंट। अब फिलामेंट के ऊपर जो anther है उसका एक बड़ा सा स्ट्रक्चर भी वहाँ पर डायग्राम में बना हुआ है, जिसका आप ट्रांसवर्स सेक्शन या कटिंग सेक्शन देख सकते हो। उसके अंदर आपको दो बाइलोब्ड स्ट्रक्चर मिलेंगे, एक लेफ्ट साइड में एक राइट साइड में, और वो दोनों स्ट्रक्चर के चार पार्ट्स है बेसिकली, बट वहाँ पर बीच में वॉल्स नहीं है और वो सेपरेट नहीं हो पाए, इसीलिए उसको क्या बोलते हैं, बाइलोब्ड बोलते हैं, पर स्ट्रक्चर उनका फोर होता है। अब इस पोलन सेक को जो बीच में जहाँ पर pollen grains अटैच होते हैं या डेवलप होते हैं, उस पोर्शन को हम एक और नाम से जानते हैं जिसको बोलते हैं माइक्रोस्पोरेंजिया। अब माइक्रोस्पोरेंजिया करता क्या है? माइक्रोस्पोरेंजिया pollen grains का फॉर्मेशन करता है, और ये जितनी भी पोलन सेक्स हैं वो सारी की सारी pollen grains का फॉर्मेशन करेगी, और इन सबको हम बोलेंगे डाइथीशियस एंथर्स। अभी डाइथीशियस anther का मतलब होता है कि ये होते तो दो हैं, पर क्योंकि इनके बीच में कोई स्पेस नहीं होती और ये ओपन होते हैं, इसलिए ये कहलाते हैं डाइथीशियस, और विदाउट एनी कनेक्टिव लेयर होते हैं, इसीलिए इसको बोलते हैं नॉन स्पोरेंजियस टिश्यूज़ या डाइथीशियस anther. आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट टॉपिक को पढ़ते हैं। तो इसकी जो वॉल होती है, मतलब डाइथीशियस anther की जो वॉल होती है, दीवार होती है, वो चार लेयर की बनी होती है। और अल्टीमेटली जब ये फटते हैं या डाइजेशन होता है तो ये स्लिट होते हैं, यानी कट जाते हैं साइड में से, और वहाँ से pollen grains का जो फॉर्मेशन होता है वो उस anther से होता हुआ बाहर आ जाता है इनटू द एटमॉस्फेयर, और ये अल्टीमेटली pollen grains जाके क्या करते हैं, पॉलिनेट करते हैं किसी दूसरे एक प्लांट को। और आगे बढ़ने से पहले हम एक ट्रांसवर्स सेक्शन देख लेते हैं anther का, जो आपके लेफ्ट साइड में एक डायग्राम बना हुआ है। ये डायग्राम है एक anther का, जिसके अंदर आपको डिफरेंट लेयर्स मिल जाएगी, जैसे कि connective layers, middle layer, tapetum, epidermis और एंडोथीशियम। ये एक आउटर मोस्ट लेयर्स हैं किसकी, एक anther की, और बीच में आपको मिलेगा स्पोरोजीनस सेल्स जो चारों तरफ होता है। स्पोरोजीनस सेल्स क्या करता है, माइक्रोस्पोर भी बोला जाता है इसको, या मदर सेल भी बोला जाता है, और अल्टीमेटली यहाँ पर स्पोर्स का फॉर्मेशन होता है। जो आपके राइट साइड में एक डायग्राम बना हुआ है उसके अंदर आपको कुछ लेयर्स मिलेगी, from outside to the inside, ये डिफरेंट लेयर्स में डिवाइडेड है। आउटर मोस्ट को बोलते हैं हम एपिडर्मिस, उसके बाद आती है एंडोथीशियम, फिर आती है मिडिल लेयर, और फिर आती है TAPETUM. TAPETUM क्या है, स्पोर्स को नरिशमेंट देता है, ऐसा मटेरियल से बना हुआ होता है। और मिडिल के अंदर आपको मिलेगी स्पोरोजिनस सेल्स, जिसको हम बोलते हैं माइक्रोस्पोर, छोटे छोटे सेल्स, और इस माइक्रोस्पोर्स को ही हम मदर सेल्स के नाम से भी जानते हैं। और यही आगे जाके काई का फॉर्मेशन करती है, स्पोर्स का फॉर्मेशन करती है या pollen grains का फॉर्मेशन करती है।
अब जो मेन टॉपिक चालू होता है वो है anther डेवलपमेंट का। अब anther डेवलपमेंट चालू कहाँ से होता है? तो सबसे पहले होमोजीनियस मेरिस्टेमेटिक सेल्स का डेवलपमेंट होता है और उसको सराउंड करता है एपिडर्मिस की एक लेयर। इसके डेवलपमेंट के बाद में यहाँ पर एक फोर लेयर का स्ट्रक्चर चालू होता है बनना, जिसको बोलते हैं आर्कीस्पोरियल सेल, जो आगे जाके किसका लोब्स का डायरेक्शन बनाती है, चार टुकड़े बनाती है किसके, एक anther के। अब ये आर्कीस्पोरियल सेल्स करते क्या हैं? ये बेसिकली कुछ ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं जिसको हम प्रिमिटिव सेल्स भी बोलते हैं। ये बहुत पुराने सेल्स होते हैं जो अल्टीमेटली स्पोर्स के डेवलपमेंट में मदद करते हैं। अब ये भी आगे जाके किस में डिवाइडेड होते हैं, दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो जाते हैं। आर्कीस्पोरियल सेल्स भी दो में डिवाइड होते हैं। पहला बोलते हैं प्राइमरी पेराइटल सेल्स और सेकंड वन को बोलते हैं प्राइमरी स्पोरोजीनियस सेल्स। जो प्राइमरी पेराइटल सेल्स है वो आगे जाके anther की दीवार बनती है, वॉल बनती है, और अल्टीमेटली स्पोरोजीनियस जो सेकंड वाले सेल्स होते हैं वो डिवाइड होने के बाद में काय का फॉर्मेशन करते हैं, माइक्रोस्पोरेनिन या पोलन मदर सेल्स का PMC का फॉर्मेशन करते हैं। जो PMC जिसको बोलते हैं पोलन मदर सेल्स, उसका डेवलपमेंट जब होता है तो उससे अटैच एक लेयर होती है जिसको बोलते हैं TAPETUM. और TAPETUM क्या करता है, बहुत हेल्प करता है किसी भी एक पोलन के डेवलपमेंट के लिए। अब TAPETUM की कुछ इंपॉर्टेंस बता देते हैं। ये एक ऐसा टिश्यू है जो किसके अंदर होता है, anther के अंदर होता है, anther के अंदर वाली वॉल के अंदर होता है, और ये प्रोवाइड क्या करता है, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। जैसे ही पीएमसीज मतलब पोलन मदर सेल्स या माइक्रोस्पोर्स फॉर्म होंगे और वो स्पोर्स का फॉर्मेशन करेंगे तो TAPETum क्या करेगा, उनको नरिशमेंट प्रोवाइड करेगा। और ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स अपना अपना काम करती है। जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है लेयर्स ऑफ द anther, मतलब एक anther के अंदर कितनी टाइप्स की लेयर होती है और उन सबका वर्क क्या होता है। तो राइट साइड में आपको एक डायग्राम मिलेगा जिसके अंदर स्टार्ट करते हैं फ्रॉम द फर्स्ट. तो पहला बोला जाता है एपिडर्मिस, जो कि आउटर मोस्ट लेयर है। करती क्या है, ये एक ही फंक्शन करती है, प्रोटेक्शन देती है। किससे, आउटर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से किसी भी चीज़ को। तो सेकंड की बात करते हैं तो सेकंड लेयर बनी होती है एंडोथीशियम से। अब एंडोथीशियम क्या करता है, ये बना हुआ होता है एक ही लेयर का, which is known as single layer. इसके अंदर बना हुआ होता है सेल्यूलोस की थिकनिंग से, और इसके अंदर कुछ दो मटेरियल और होते हैं जिसको बोलते हैं हम पेक्टिन और लिग्निन, जो उसको क्या देते हैं, स्टेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं पूरे स्ट्रक्चर को। और ये अल्टीमेटली anther के डिहाइसेंस में काम आता है। डिहाइसेंस का मतलब होता है कि जब भी ये मैच्योर हो जाता है और अल्टीमेटली ये क्रैक होने के बाद में pollen grains को वर्ल्ड में, आउटर वर्ल्ड में लाना चाहता है, उसके लिए मदद करता है। तो एंडोथीशियम यहाँ पर मदद, मदद करता है। द थर्ड पोर्शन को बोलते हैं हम मिडिल लेयर। ये middle layer one to six micron की विड्थ का होता है या साइज़ का होता है। अब यहाँ पर होता क्या है कि जैसे ही मिडिल लेयर डीजनरेट हो जाती है, ख़त्म हो जाती है मैच्योरिटी के टाइम पे, तो ये मिडिल लेयर अल्टीमेटली गायब हो जाती है। कहाँ से, पूरी की पूरे anther के लेवल से, और अल्टीमेटली सारे के सारे जो स्पोर्स होते हैं वो आउटर वर्ल्ड में आ जाते हैं, क्या करने के लिए, पॉलिनेशन करने के लिए किसी दूसरे फ्लावर के लिए। और लास्ट पोर्शन TAPETUM के बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं। TAPETUM इनरमोस्ट लेयर है, सबसे अंदर की लेयर है, जो किसको सराउंड करके रखती है, स्पोरोजीनियस टिश्यू को, या बोल सकते हैं माइक्रोस्पोर को, या स्पोर मदर सेल्स को प्रोवाइड करती है न्यूट्रिशन और इसको सेव भी करके रखती है। जो नेक्स्ट टॉपिक है TAPETUM के बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं, मैं एक बार और रीड कर देता हूँ आपके लिए कि ये इनरमोस्ट लेयर होती है anther वॉल की जो सराउंड करती है किसको, स्पोरोजीनियस टिश्यूज़ को। सेकेंड, ये न्यूट्रिटिव मीडियम बनाती है किसी भी स्पोर्स के लिए। मल्टी न्यूक्लिएटेड और पॉलीप्लॉइड होता है इसके अंदर। बेसिकली डिवाइड होता है टू पोर्शंस के अंदर, एक को बोलते हैं सेक्रेटरी या ग्लैंडुलर और सेकंड को बोलते हैं अमीबॉइड या पेरीप्लास्मोडियल। जो पहला टॉपिक होता है जिसको बोलते हैं सेक्रेट या पहला टाइप होता है जिसको बोलते हैं सेक्रेटरी और ग्लैंडुलर, इसके अंदर होता है क्या है, ये बेसिकली पूरे के पूरे एक इस anther के अंदर प्रेजेंट होता है और अल्टीमेटली जब डेवलपमेंट हो जाता है किसी भी माइक्रोस्पोर का तो ये डीजनरेट हो जाता है। The second is known as amoeboidal और पेरीप्लास्मोडियल। इसके अंदर ये होता है कि पेरीप्लास्मोडियम का फॉर्मेशन होता है किसके अंदर, प्रोटोप्लाज्म रिलीज होने के बाद किसके अंदर, एक पोलन चेम्बर के अंदर। अब जो नेक्स्ट टॉपिक को कहते हैं माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, इसमें होता क्या है, एक फॉर्मेशन होता है या डिफ्रेंसिएशन होता है किसका, माइक्रोस्पोर सेल का। कहाँ से मिलता है माइक्रोस्पोर हमको, PMC से मिलता है। PMC क्या है, प्राइमरी मदर सेल जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, वो मियोसिस करता है with the help of meiosis one and meiosis two, वो एक से दो, दो से चार में कन्वर्ट हो जाता है और अल्टीमेटली इन चारों को हम बोलते हैं टेट्राहेड्रल टेट्रेट्स। अब देखा जाए तो टेट्रेट्स पांच तरीके के होते हैं, पर उसमें जो सबसे कॉमन टेट्राड है उसको हम बोलते हैं टेट्राहेड्रल। अब अल्टीमेटली जैसे ही इसका डिवीजन एक से दो, दो से चार में कन्वर्ट होता है तो ये सारे हैप्लोइड सेल्स के आसपास काई का फॉर्मेशन हो जाता है, सेल वॉल का फॉर्मेशन होना चालू हो जाता है और अल्टीमेटली एक प्रोडक्ट बनता है जिसको हम बोलते हैं टेट्रेट्स, जो कि डायग्राम में क्लियरली विजिबल है। इस नेक्स्ट टॉपिक के अंदर हमें देखते हैं कि यहाँ पर टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट जो होता है वो कहाँ से आता है, आपका टेट्रेट से होता हुआ आता है और यहाँ पर माइक्रो स्पोर्स जो हैं वो इंडिविजुअल में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब यहाँ पर जैसे ही टेट्रेट का फॉर्मेशन टूटता है तो वो एक सिंगल को हम बोलते हैं pollen grains. तो यहाँ पर चार पोलन्स मिल जाते हैं हमको और हर एक पोलन के अंदर आपको डबल लेयर्ड स्ट्रक्चर मिलेगी, जिसके अंदर बाहर वाली वॉल को हम बोलते हैं एक्साइन और अंदर वाली वॉल को हम बोलते हैं इंटाइन। अब ये होता क्या है, यहाँ पर जो सबसे पहला pollen grains जो फॉर्म होता है इसको हम मेल गैमेटोफाइट बोलते हैं। इसके दौरान जितना भी TAPETUM होता है जो नरिशमेंट देता है वो यहाँ तक आने के बाद में पूरा ड्राई अप हो जाता है और स्ट्रक्चर जो anther का पूरा का पूरा ड्राई स्ट्रक्चर बन जाता है, जिसके कारण होता क्या है कि pollen grains पूरे के पूरे anther से बाहर आसानी से निकल जाते हैं। अगर हम फैमिली की बात करें, जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है उसको हम बोलते हैं pollen grains. इसमें हम पढ़ेंगे कि किस किस टाइप के pollen grains प्रेजेंट होते हैं, क्या साइज़ होता है। तो पहला बात करते हैं कि बहुत सारे टाइप के pollen grains प्रेजेंट होते हैं in different shape and sizes. Second, उनकी जो साइज़ होती है वो 25 से 30 माइक्रोमीटर के लगभग होती है। नेक्स्ट बात करते हैं pollen grains की, तो pollen grains हैप्लोइड होते हैं, यूनिसेलुलर स्ट्रक्चर के बने होते हैं और इनके अंदर एक ही न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। अब देखा जाए तो इनके अंदर दो वॉल होती है, एक आउटर एक inner, which is known as exine and intine. और साइटोप्लाज्म जो प्रेजेंट होता है इन सेल के अंदर, इन pollen grains के अंदर, वो बहुत ही ज़्यादा स्टार्च और अनसेचुरेटेड ऑयल्स के अंदर रिच होता है। अब एक्साइन की बात करते हैं तो ये बनी होती है स्पोरोपोलेनिन मटेरियल की, और स्पोरोपोलेनिन जो मटेरियल है वो बहुत ही रेजिस्टेंट होता है या ऐसे केमिकल से बना है जो क्या कर सकता है, डिकम्पोज नहीं होने देता है और रेजिस्टेंट करता है बहुत सारी चीज़ों के लिए बहुत ही लंबे समय तक। और यहाँ पर प्रोटीन्स भी होते हैं जो एंजाइमेटिक और कॉम्पेटिबिलिटी रिएक्शंस करते हैं, मतलब किस प्लांट का पोलन किस प्लांट पे जाके वर्क करेगा, इसको बोलते हैं कंपैटिबिलिटी। किस प्लांट का एंजाइम किस स्टिग्मा पे जाके पॉलिनेशन की प्रोसेस को फर्दर मूव करेगा, उसको भी हम क्या बोलते हैं, enzymatic and compatibility reactions. Exine को डिफ्रेंशिएट किया गया है दो पार्ट्स के अंदर, एक को बोलते हैं एंडेक्साइन और आउटर वन को बोलते हैं एक्टेक्साइन। नाउ इंटाइन की जहाँ तक बात करते हैं तो इंटाइन इनरमोस्ट लेयर होती है, थिन होती है और इंटाइन दो चीज़ों से मिलके बनती है, एक को बोलते हैं सेल्यूलोज और एक को बोलते हैं पेक्टिन। पोलिनेशन के दौरान जब स्टिग्मा के ऊपर pollen grains आके गिरते हैं और जब पोलन पिस्टल इंटरेक्शन होता है उस टाइम पे ये जो pollen grains है इसमें से जो आर्म बाहर निकलती है स्टिग्मा के अंदर, स्टाइल के अंदर जाने के लिए, वो इंटाइन की होती है और आगे जाके ये क्या करता है, यूनिन्यूक्लिएटेड और दो से तीन सेल का फॉर्मेशन करता है। अब एक इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है कि पैलाइनोलॉजी क्या बोलते हैं। पैलाइनोलॉजी का मतलब है कि ऐसी ब्रांच जो सिर्फ pollen grains के बारे में स्टडी करते हैं उस ब्रांच को हम बोलते हैं पैलाइनोलॉजी। नेक्स्ट टॉपिक है डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेट्स के बारे में। अभी हमने टेट्रेड का फॉर्मेशन डेवलप कैसे करा था उसके बारे में हम पढ़ चुके हैं, उसको आगे कंटिन्यू करते हुए देखते हैं हम कि जैसे ही टेट्रेड का एक सिंगल वर्जन लेते हैं उसको हम बोलते हैं माइक्रोस्पोर। अब माइक्रोस्पोर करता क्या है, यहाँ पर माइक्रोस्पोर का न्यूक्लियस की साइज इंक्रीज हो जाती है पोलन ग्रेन के अंदर और वो डिवाइड होता है कितने के अंदर, दो अनइक्वल डॉटर न्यूक्लियस के अंदर। दो अनइक्वल का मतलब है दोनों की साइज एंड शेप अलग होगी। यहाँ पर पहली बात करते हैं जो बड़ी साइज़ होती है एक न्यूक्लियस के डिवाइडेशन की, उसको बोलते हैं वेजिटेटिव सेल, और इस वेजिटेटिव को एक और नाम से जाना जाता है जिसको बोलते हैं ट्यूब सेल्स, और एक छोटा पोर्शन होता है जिसको बोलते हैं स्मॉलर जनरेटिव सेल्स, जिसको हम एक और नाम से जानते हैं जर्म सेल्स के। पॉलिनेशन जब होता है तो दो तरीके से हो सकता है, जब वो फुल्ली डेवलप्ड होता है तब भी और जब वो अंडर डेवलप्ड होता है तब भी। अंडर डेवलप्ड का मतलब यह है जब वो ट्यूब की स्टेज में होता है या जनरेटिव की स्टेज में होता है तब भी वो पोलिनेशन कर सकता है, या वो तीन स्टेज में होता है, यानी ट्यूब पूरा डेवलपमेंट हो जाता है, मतलब वेजिटेटिव सेल पूरा डेवलप हो जाता है और उसके साथ में जो जर्म सेल्स है वो भी टू मेल गैमेट्स को प्रोड्यूस कर देते हैं, उस टाइम पे भी पोलिनेशन की प्रोसेस हो सकती है। आगे जाके साइटोप्लाज्म जनरेटिव सेल्स के अंदर बिल्कुल भी फूड मटेरियल प्रेजेंट नहीं होता। इसको और डिटेल में मैं आपको समझाता हूँ। उसके अंदर ये है कि आपका जो एक सेल है, जैसे कि हमने सेल को डिवाइड करा था दो पोर्शन के अंदर, one is known as vegetative और सेकंड को हमने बोला था जनरेटिव फेज के, मतलब जर्म सेल्स के अंदर। तो वेजिटेटिव के अंदर आपको फैट, स्टार्च और प्रोटीन्स के ग्रेन्यूल्स देखने को आसानी से मिल जाएंगे। बट जब हम बात करते हैं जर्म सेल के अंदर, जो जर्म सेल आगे जाके स्पर्म सेल्स का फॉर्मेशन करेगा दो, उसके अंदर कोई सा भी स्टोर्ड फूड मटेरियल प्रेजेंट अब नहीं होता है। तो ये पूरा स्ट्रक्चर किसका है, एक मेल गैमेटोफाइट का। और अल्टीमेटली इससे प्रोड्यूस क्या होता है, एक मैच्योर पोलन, काई से, टेट्रेड से। यानी टेट्रेड अल्टीमेटली डेवलप होके हर एक टेट्रेड जो कि चार होता है वो चारों के चारों किस में जनरेट हो जाएंगे, एक मैच्योर पोलन के अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे। जो नेक्स्ट टॉपिक है उसके बारे में कुछ प्रोडक्ट्स के बारे में पढ़ेंगे हम जो pollen grains के थ्रू ही बनते हैं। तो फर्स्ट बात करते हैं तो पोलन का फूड सप्लीमेंट आता है। ये क्योंकि कार्बोहाइड्रेट और अनसैचुरेटेड फैट्स के अंदर बहुत ही ज़्यादा अबंडेंट क्वांटिटी में होता है, इसीलिए ये दो फॉर्म में मिलता है हमको, टैबलेट्स के फॉर्म में और साइरप्स के फॉर्म में। ये कौन ले सकते हैं? ये बेसिकली तो वाइटेलिटी, बॉडी की फंक्शनैलिटी को एक्सटेंड करने के लिए, अच्छा करने के लिए होता है। तो यहाँ पर दो लोग इसका इस्तेमाल बहुत आसानी से कर सकते हैं। एक होता है एथलीट्स को, और ये किसी, किसी रेस ऑफ हॉर्सेस को भी दिया जाता है। किसके अंदर, किसी भी एक गेम्स के अंदर इसको प्रोवाइड किया जाता है। तो सेकंड की बात करते हैं तो यहाँ पर सेकंड आता है पोलन क्रीम्स के बारे में। अब पोलन क्रीम हमको देखने को मार्केट में मिल जाती है। ये हमें प्रोटेक्ट किससे करती है, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से करती है। ये क्रीम्स या इमल्शंस बनाती है जो हमारी बॉडी को स्मूथनेस और प्रोटेक्ट करता है स्किन को, किससे, अल्ट्रावायलेट या हार्श रेडिएशंस ऑफ सनलाइट से। नेक्स्ट टॉपिक की जहाँ तक हम बात करते हैं उसके अंदर पहला टॉपिक आता है पोलन वायबिलिटी का। वायबिलिटी का मतलब होता है कितने समय तक pollen grains जो हैं वो एक्टिवेट हो सकते हैं या एक्टिव रह सकते हैं जब वो किससे निकल जाते हैं, anther से बाहर आ जाते हैं। बेसिकली दो टॉपिक्स यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, फर्स्ट इज टेम्परेचर और सेकंड होता है ह्यूमिडिटी। ये दोनों बहुत ही मेजर रोल प्ले करते हैं किसी भी पोलन की एक्टिविटी को डिटरमाइन करने के लिए। तो pollen grains का एक जो मिनिमम टाइम रहता है वो रहता है 30 मिनट्स का, इसके अंदर वो एक्टिवेट रहते हैं या एक्टिव रहते हैं, उसके बाद वो डीएक्टिवेट हो जाते हैं। pollen grains को अगर आपको प्रिजर्व करना है तो उस टेक्निक को बोलते हैं क्रायो, क्रायो प्रिजर्वेशन। और एक क्रायो प्रिजर्वेशन के अंदर आप लिक्विड नाइट्रोजन के अंदर अगर 196 डिग्री सेल्सियस पे इसको माइनस वन डिग्री सेल्सियस पे अगर इसको प्रिजर्व करते हैं तो ये pollen grains आपको कई साल तक प्रिजर्व हो सकते हैं। और बेसिकली जितने भी पोलन बैंक्स है, जैसे कि आप बैंक्स की बात करते हो, ब्लड बैंक की बात करते हो, वैसे ही पोलिनेशन बैंक्स भी होते हैं या पोलन बैंक्स भी होते हैं, जहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के प्लांट्स के pollen grains को इकट्ठा करके रखा जाता है।
That's it for today's video. I hope you have understood the topics very well. But for more understanding, I, I urge all of you to repeat this video again for clearer understanding.
If you like the video and its content, give it a thumbs up and don't forget to comment your name in the comment section. If you are unable to understand or is struggling in any of the topic, please write the topic in the comment section. I'll surely try to get to you soon. So for more of such videos, stay tuned to the channel, stay safe, stay healthy and don't forget to learn it.